तो आज अपना आपकी 16.2 यानी कि 16.2 स्टार्ट कर देंगे। उसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है the diameter of a cylinder is 14 centimetre, यानी कि एक बेलन का व्यास 14 सेंटीमीटर। मतलब इस एक्सरसाइज के अंदर अपन Cyllender पढ़ने वाले हैं, बेलन पढ़ने वाले हैं। बहुत ईजी है, बहुत ईजी तरीके से कराऊंगा, जैसे 16.1 करी थी अपन ने। अपन को दो बातें बतानी है इसके अंदर, हाइट दे रखी है 15 यानी ऊंचाई 15 दे रखी है, व्यास दे रखा है 14। आपको एक तो TSA कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल और एक आयतन, दो फॉर्मूले आपको पहले से लाना होंगे। Volume का formula pi are square h, यानी कि आयतन का फॉर्मूला पाई are square H होता है, और कुल पृष्ठीय क्षेत्र Total surface area 2 pi r bracket में एच प्लस are होता है। अब ये फॉर्मूले मैंने पहले क्यों लिखे, इसके पीछे रीजन है कि देखो हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, आर की। एच तो है हमारे पास, क्योंकि जो हाइट होती है वो एच होती है, पहले बेसिक समझो। फिर यहाँ पर भी आर चाहिए, यहाँ पर भी आर चाहिए, इसका मतलब है आर की जरूरत है, जबकि हमारे पास है क्या, डायमीटर यानी कि व्यास है, और आर का मतलब क्या होता है, त्रिज्या, रेडियस। तो देखो सोल्यूशन की मैं अगर बात करूँ तो हमारे पास एक तो है डायमीटर, ठीक है, डायमीटर ऑफ ए Cyllender यानी कि बेलन का व्यास, और व्यास होता है रेडियस का डबल, वो हमें दे रखा है 14 सेंटीमीटर, ठीक है। अगर ये 14 सेंटीमीटर है तो रेडियस कितनी हो जाएगी, रेडियस ऑफ ए Cyllender यानी कि बेलन की त्रिज्या, जिसको अपन किससे डिनोट करते हैं, आर से। तो आर हमेशा हमेशा क्या हो जाएगी, डायमीटर की आर हमेशा आधी होती है, तो ये इससे कट जाएगा, तो आर की वैल्यू आ गई 7 सेंटीमीटर। हिंदी इंग्लिश दोनों एडजस्ट कर लेना है ना। तो रेडियस की वैल्यू आ गई, त्रिज्या आ गई 7 सेंटीमीटर। चलो हमें यही चाहिए थी। अब दो बातें पूछी उसने, एक तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी Total surface area, ठीक है, तो अपन लिख देंगे total surface area of a cylinder यानी कि बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब अपन क्या करेंगे, शॉर्ट में यूज करूंगा मैं, हर बार TS से लिखूंगा तो आप समझ जाना कि वो शॉर्ट फॉर्म है, क्योंकि टाइम वेस्ट होता है। इसका फॉर्मूला देखो, Cyllender का हो जाएगा 2 पाई are bracket में r plus h, 2 pi r bracket में r plus h या फिर एच प्लस are, वो आगे पीछे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, पाई की वैल्यू जब तक हमें 3.14 वो नहीं रखवाता, हमेशा 22/7 इन 22.7 रखनी है। तो 2 इंटू 22.7, are हमने फाइंड कर लिया 7, ब्रैकेट में आर प्लस एच। अच्छा, अपन ने हाइट नहीं लिखी क्या, टाइम लिख दिया, अब यहीं पर एक लाइन और लिख देना, हाइट ऑफ ए Cyllender यानी कि बेलन की ऊंचाई, जिसको अपन एच से डिनोट करते हैं, वो है 15 सेंटीमीटर। ये भी लाइन अपन को ऐड करनी है, तो एच यहाँ पर 15 लिख देंगे, 7 से 7 कट गया, ये हो गया 44, ब्रैकेट के अंदर कितना, ब्रैकेट के अंदर का मतलब मल्टीप्लाई है, लेकिन एक मिनट ब्रैकेट कर लेते हैं अपन, 7 5 12 यानी कि 22 ये हो गया। इसका मल्टीप्लाई कर लो, बहुत ईजी है। 20 2 की टेबल तो कम से कम बोल ही सकते हो, 22 4 ज़ा 88, तो 8 कैरी लग गई, फिर 22 4 ज़ा 88, 88 के अंदर अपन को 8 8 कर देना है, 8 8 16, ऐसी लगी 968 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका Total surface area क्या, हमेशा ध्यान रखना सेंटीमीटर स्क्वायर लगाना मत भूलना, क्योंकि ये एरिया है, क्षेत्रफल है, गलती मत कर देना। अब अपन ने निकालना है Volume, ठीक है, Volume ऑफ Cyllender. दूसरी बात क्या पूछी उसने, Volume मतलब आयतन, ठीक है, यानी कि बेलन का आयतन, और बेलन के आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, pi r square h, pi r square h, ठीक है। पाई की वैल्यू 22.7, आर हमारे पास वही दोनों में सेम रहेगा 7 × 7, और हाइट भी दोनों के अंदर सेम रहेगी 15, 7 से 7 कट गया, इसको इससे मल्टीप्लाई करो फिर 22 से कर लो, तो 15 को 7 से किया तो 7 में 105 है ना, 35 हासिल, हाँ 105 तो ये आ गया, और इसको 22 से कर लो तो क्या आ जाएगा, सीधी सी बात है, 22 की टेबल बोल दो या फिर 2 2 से कर लो तो ये आ जाएगा 0 1 2, यानी कि फिर 0 1 2, तो क्या आ गया 0 1 3 2, तो वो आंसर क्या निकल के आ गया 2310, हाँ नीचे तो कुछ है नहीं, ठीक है, सेंटीमीटर Cube. ध्यान रखना घन सेंटीमीटर आएगा Volume, क्योंकि आयतन हमेशा सेंटीमीटर Cube में आंसर आता है, Cube सेंटीमीटर Cube, घन सेंटीमीटर बोल सकते हो हिंदी में। और ये आ गया 968 सेंटीमीटर स्क्वायर। यह था आपका question number first. Question number second जो आपका, ये आपको Cyllender की तीन बातें सिखा देगा, बेलन की तीन बातें सिखा देगा। क्या क्या, ये कह रहा है कि लंबवृत्तीय बेलन है, उसकी ऊंचाई 7 सेंटीमीटर, मतलब उसकी एक कवर्ड Surface area निकालना है उसके अंदर आपको, यानी कि उस, और त्रिज्या 3 है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है, आयतन निकालना है, covered surface area, total surface area, volume. आपको क्या क्या दे रखा है, रेडियस दे रखी है 3 सेंटीमीटर, हाइट दे रखी है 7 सेंटीमीटर, त्रिज्या और ऊंचाई दे रखी है। बहुत ज़्यादा सिंपल है। तीनों फॉर्मूले एक बार रिकॉल करो जिसको नहीं याद हो। देखो कवर्ड Surface area का मतलब वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वो तो होता है 2 पाई RH, समझ पा रहे हो। एक होता है Total surface area, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच है, उसी से लिंक जैसा ही। एक होता है Volume, Volume का मतलब आयतन, आयतन का फॉर्मूला पाई are square H. तो तीनों फॉर्मूले आपको जब याद है तो Cyllender से इससे चौथा क्वेश्चन कोई बनता ही नहीं, तीन ही क्वेश्चन बनते हैं। चलो फिर लाइन वाइज देखते हैं सोल्यूशन क्या क्या हमें गिवन है। एक तो हमें गिवन है radius, radius of a cylinder है ना, कि बेलन की त्रिज्या जिसको अपन आर से दिखाते हैं, वो हमें दे रखी है 3 सेंटीमीटर, ठीक है। एक दे रखी है हमें height, height of a cylinder यानी कि बेलन की ऊंचाई, ऊंचाई को अपन दिखाते हैं एच से, वो है 7 सेंटीमीटर, ठीक है। हाँ हाइट 7 है, रेडियस 3 है। इसके अलावा हमें तीन बातें निकालनी है, कवर्ड Surface area, कवर्ड Surface area यानी कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, जिसका फॉर्मूला होता है 2 पाई आर एच। तो 2 इंटू पाई जब तक ना कहीं अपन 22/7 रखेंगे, 3.14 नहीं रखेंगे, इंटू are 3 दे रखा है, एच 7 दे रखा है, ऐसे ही कट जाएगा, ठीक है। ये हो गया 44, और 44 को कर लो आप 3 से मल्टीप्लाई, तो 3 4 ज़ा 12, 1 कैरी, 12 और 1 13, 132, ठीक है। 4 3 12 से लेकर 12 1 13, तो 132 सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर आ जाएगा। फिर अपन निकालते हैं total surface area. Total surface area कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, फॉर्मूला क्या होता है 2 पाई are bracket में एच प्लस are या फिर आर प्लस एच, एक ही बात है। तो 2 वैल्यू को 2 की जगह 2, पाई की जगह 22/7, आर की जगह हमें रखना है 3, ब्रैकेट में एच की जगह 7 प्लस are की जगह 3, ठीक है। बहुत ईजी है। इसको इससे मल्टीप्लाई करो, 44 44 आए थे, फिर 44 को आपने 3 से किया था क्या आया था 132, तो 132 यहाँ से निकल जाता है, 7 अपॉन में ही इंटू 7 और 3 हो गया 10, क्योंकि ये मल्टीप्लाई में सारे के सारे, ठीक है। अब कुछ कट नहीं रहा तो कोई बात नहीं, आप 7 का इसमें डिवाइड कर दो, इंटू 10 कर देना, ये बहुत आसान तरीका है, ये हम यही कर लेते हैं। 7 का इसमें भाग दे दो, ठीक है। यानी कि ऐसा मानो कि ये कितना हो गया 1320 बाई 0 तो है वो, तो 7 का इसमें डिवाइड कर लो, 7 का गया एक बार, बच गए 6, हो गए 62, 62 हो गए। फिर 7 7 7 और 7 49 है ना, 7 8 जा 7 8 56, 7 9 7 9 जा 63 होता है, तो यानी कि 7 8 जा 56 हो जाएगा यहाँ पर, है ना। पीछे कितना बच गया 6, लग गया 0.0, फिर 7 8 जा 56, फिर आ गया 4, 4 बच गया ना, फिर तो वो 0 हो गया, यानी कि अप्रॉक्स वैल्यू आ गई 7 5 जा 35 लगभग ये। इसको फिर आप 10 से जब मल्टीप्लाई करोगे तो राइट साइड में पॉइंट किससे जाएगा, मैंने आपको पहले बता रखा है, यानी कि जब भी 10 से मतलब मल्टीप्लाई में राइट साइड मिस्टर और डिवाइड में लेफ्ट दिल्ली DL, ये मैंने ट्रिक बता रखी है आपको। तो यहाँ पर आंसर निकल के आ जाता है 188, यानी 188.5 अप्रोक्स है ये लगभग, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। स्क्वायर क्यों लगा, क्योंकि दोनों ही एरिया है, क्षेत्रफल है, इसके वर्ग सेंटीमीटर आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, ठीक है। अब निकाल लेते हैं अपने इसका volume, volume of a cylinder यानी कि बेलन का आयतन, ठीक है। यहाँ आंसर पे लोड मत लेना आप, 188.5758, वो एक पॉइंट बढ़ा सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये भी सही है। फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, पाई की वैल्यू 22/7 इंटू are है अपना 3, 3 इंटू 3 इंटू एच अपना 7, 7 से 7 कट गया, और 22 को जब इससे किया तो ये हो गया 66, ठीक है। 66 को आप कर दो 3 से, तो 3 6 18, 1 कैरी, 3 6 18 और 1, 198 सेंटीमीटर Cube, यानी कि घन सेंटीमीटर भी बोल सकते हैं हिंदी में इसको, क्योंकि ये Volume था और आयतन, आयतन के अंदर सेंटीमीटर Cube. बहुत ज़्यादा मैं बार बार कह रहा हूँ आपको, इन पर जरूर ध्यान देना है ना, आधा मार्क्स कट जाता है इससे। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड ओवरऑल कंप्लीट। अब क्वेश्चन नंबर 3 देखो, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जैसे मैंने आपको फर्स्ट जो वीडियो बनाया था 16.1 का, 16.1 का, उसके अंदर मैंने एक बहुत खास बात बताई थी Cuboid और Cube की। बहुत परफेक्ट, ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। देखो एक बात ध्यान रखना, <clears throat> जैसे अपने कहा था Cuboid यानी घनाभ का हर बेस, हर आधार रेक्टेंगल होता है, और Cube का हर स्क्वायर होता है। मतलब Cube का मतलब घन का प्रत्येक जो फेस होता है वो क्या होता है, वर्ग होता है। ऐसे ही Cyllender जो होता है, ये Cyllender है, इस Cyllender का जो ये आधार है, चाहे वो इधर का मुंह हो चाहे वो इधर का आधार हो, मुंह हो, जो बेस हो आधार हो, कुछ भी बोल दो इन इंग्लिश, वो हमेशा सर्कल होता है। समझ पा रहे हो, वो क्या होता है, वृत्त होता है। तो ये बहुत ज़रूरी है जानना। Cuboid का रेक्टेंगल यानी कि आयत घनाभ का, और घन का स्क्वायर यानी कि वर्ग, और इसका सर्कल यानी कि वृत्त बेलन का। ये बहुत ज़रूरी है। कहाँ काम आएगा, ये देखो यहाँ काम आएगा। इसने कहा कि find the covered surface area and volume, यानी कवर्ड Surface area और Volume है निकालना है, जिसकी हाइट दे रखी है, ऊंचाई दे रखी है 21, और इसका एक its one end is 154 centimetre, यानी कि बेलन के एक सिरे का क्षेत्रफल इतना 154 दे रखा है, 154 किसका, एक सिरे का, बेलन के एक बेलन के सिरे का, सिरे का बोल दो चाहे वन एंड बोल दो, बहुत काम की बात है ये। और जो वन एंड का उसने एरिया दिया, ये बहुत काम की बात है। वन एंड का मतलब ये Cyllender है, इसका चाहे ये हो चाहे ये हो, कोई सा भी एक एंड, ठीक है। इसका मतलब हम ये लिखेंगे, हमारे पास क्या क्या दे रखा है कि क्या नाम है इसका, बेलन का, तो बेलन के एक सिरे का क्षेत्रफल, समझ पा रहे हो, बेलन के एक सिरे का क्षेत्रफल यानी कि area of one end, ठीक है, area of one end of a cylinder, समझ पा रहे हो। वो अब ब्रैकेट में क्या लिखेंगे अपन, सर्कल, समझ पा रहे हो कि सर्कल की बात जरूर लिखना, ठीक है, वृत्त, वो हिंदी इंग्लिश एडजस्ट कर लेना। इसका मतलब ये हुआ कि जो एक बेलन का सिरा होता है, या फिर ये भी लिख सकते हो, हम जानते हैं कि बेलन का एक सिरा सर्कल होता है, फिर भी दिखा सकते हो, बात एक ही है। अब इसके बाद हम क्या लिख देंगे, वो हमें दे रखा है 154, जो गिवन है वो चीज़ लिख दो। अब एक सिरे वन एंड का मतलब सर्कल वृत्त, और उसका फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. इसका मतलब पाई आर स्क्वायर ही 154 है, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल होता है सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, इसका मतलब पाई आर स्क्वायर ही 154 है। समझ पा रहे हो ना आप। अच्छा, आपने ये फॉर्मूला यहाँ पर लगाया क्यों? क्योंकि हमसे उसने पूछा इसका बेलन का आयतन यानी कि Volume और पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, कवर्ड Surface area, दोनों के ही फॉर्मूले में आर आता है और आर हमें चाहिए तो आर हमें यहीं से मिलेगा। आर का मतलब त्रिज्या, रेडियस, समझ पा रहे हो, ठीक है। अब पाई की वैल्यू 22/7 into r square into 1 equals to 154, तो आर स्क्वायर इक्वल्स टू 154, 7 ऊपर और 22 नीचे। 11 की टेबल से काट तो 11 दूना 22, 11 टू, हालांकि 22 से भी कटता है लेकिन आप एक बार काट लो ऐसे, और या फिर जिसको 22 22 की टेबल आती है तो ये भी 7 बार कटेगा एग्जैक्ट। तो आर स्क्वायर इक्वल्स टू 7 into 7 बचा। आपको पता है स्क्वायर जाता है रूट में, समझ पा रहे हो, 2 बार 7 यानी कि 1 7 बार आ जाएगा। जब जोड़ा बन गया ना अंदर, तो आर की वैल्यू आ गई 7। अब हमें निकालना है उसका कवर्ड Surface area और Volume, तो हम लिख देंगे covered surface area of a cylinder, यानी कि बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, 2 पाई आर एच, अभी जस्ट सेकंड क्वेश्चन में किया था, तो वो हो जाएगा 2 पाई की जगह 22/7 इंटू are, are 7 है ही, और एच हो गया अपना 21, 7 से 7 कट जाएगा, ये हो गया 44, और 44 को आप 21 से कर लो तो 4 4 तो एज it is, और इससे करोगे तो 8 8, यानी कि 4, ये 8 4 12, हासिल लगी एक 924, तो 924 सेंटीमीटर स्क्वायर, या फिर हिंदी वाले बच्चे वर्ग सेंटीमीटर भी कह सकते हैं। ये था इसका कवर्ड Surface area यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब इसका निकाल दें अपन Volume, आयतन, तो हम लिख देंगे Volume ऑफ ए Cyllender यानी कि बेलन का आयतन, और वो फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, 22/7 इंटू are की वैल्यू क्या आई 7, आर स्क्वायर है तो 7 इंटू 7, और एच कितना है, एच अपने पास 21 सेंटीमीटर, 21, इससे कट गया। इसको इससे करो एक बार, देखो ये भी एक टेक्निक है, टाइम सेविंग होगा यहाँ पर। 7 एकम 7, 7 2 ज़ा 14, 147 आ गया, इसको 22 से कर लो तो 2 7 14, हासिल लगी 1, 8 1 9 और फिर 2, अब एज it is वापस आ जाएगा। तो ये कुछ टेक्निक है जब आप टाइम बचा सकते हो। ये 13 1 कैरी, तो ये 10 2 12, हासिल लगी 1, यानी कि 3234 सेंटीमीटर Cube या फिर घन सेंटीमीटर भी बोल सकते हो। ऐसे आपका क्वेश्चन नंबर 4 काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। यह है कि दो लंबवर्तीय बेलन की त्रिज्याओं का अनुपात 2:3 और उनकी हाइट ऊंचाइयों का अनुपात 5:4 है, तो उनका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि कवर्ड Surface area और आयतन यानी कि Volume, इनका रेशियो बताना है, ठीक है। दोनों का रेशियो में गिवन है और फिर इनके कवर्ड Surface area का बहुत ईजी क्वेश्चन है। देखो तो समझना है आपको ये कि हमें कुछ मानना पड़ेगा, स्टेटमेंट कुछ लिखेंगे अपन कि लेट, क्योंकि दो आपके पास बेलन है, Cyllender कितने हैं दो, तो let radius of first cylinder, ठीक है, यानी कि माना पहले बेलन की त्रिज्या। ऐसे ही let radius of second cylinder, माना दूसरे बेलन की त्रिज्या। आपको पूरा लिखना लाइन, ठीक है, यानी कि इसको अपन ने मान लिया सपोज R1, इसको अपन ने मान लिया R2, थोड़ा समझने के लिए, या फिर कैपिटल R small r भी मान सकते हैं अपन, R1 R2 कह दो, या फिर कैपिटल कह दो, चलो कोई इशू नहीं है, कैपिटल R small r, ठीक है। ऐसे ही अपन ने मान लिया height, let height of first cylinder, यानी कि पहले माना, देखो मैं स्टेटमेंट जानबूझ के लिखवा रहा हूँ, आपको भी ऐसा ऐसा लिखना है, ठीक है। पहले बेलन की ऊंचाई h और दूसरे बेलन की ऊंचाई यानी कि हाइट सेकंड की वो सपोज स्मॉल h, ठीक है। ये अपन को चार लाइनें लिखनी है, ठीक है। इसके बाद में उसने पूछा हमें गिवन क्या है, गिवन यानी कि दिया है, क्या दे रखा है। सबसे पहली बात उसने ये दी कि उनके बेलन की त्रिज्याओं का अनुपात इतना दे रखा है, उनकी ऊंचाइयों का अनुपात इतना दे रखा है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि रेडियस का हाइट का रेशियो तो आपको दे रखा है और आपको उसका कवर्ड Surface area फाइंड करना है। तो अगर मैं बात करूं वो भी क्या, कवर्ड Surface area की भी रेशियो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात, मेरी बात ध्यान सुनना। रेशियो का मतलब अनुपात, उनका भी अनुपात पूछ रहा है, और अनुपात का मतलब होता है किसी चीज को बटे में लिखना, अपोन में लिखना। मेरी बात समझ में आ गई? अपोन में लिखना होता है अनुपात का मतलब। इसका मतलब हमें ये लिखना है covered surface area of first cylinder, समझ पा रहे हो, यानी कि हिंदी वाले बच्चे लिखना पहले बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, चलो नीचे हिंदी वाले लिख देता हूं, दूसरे के लिए दूसरे बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, covered surface area of first cylinder upon covered surface area of second cylinder. Hindi English दोनों राजी रहे इसलिए। अब मेरी बात सुनना, <laughs> अगर मैं अब बात करूं next covered surface area of first cylinder, उसका फॉर्मूला क्या होता है 2 पाई आर एच। तो यहाँ पर आर कैपिटल, एच भी कैपिटल, क्योंकि हमने फर्स्ट की हाइट को कैपिटल एच से, फर्स्ट के रेडियस को कैपिटल आर से दिखाया है, अपॉन नीचे वाले को 2 पाई are small ले लेंगे, स्मॉल एच ले लेंगे, क्योंकि हमने सेकंड वाले Cyllender को स्मॉल एच और स्मॉल are से डिनोट किया रेडियस और हाइट को। ये रेशियो में मैंने क्यों लिखा, क्योंकि उसने पूछा अनुपात था, अनुपात पूछा था इसलिए। अब मेरी बात समझना, हाँ यहां पर हमने लिखा गिवन, गिवन क्या है वो बात यहाँ थोड़ी सी मैं लिख देता हूं। उसने कहा कि R1 और R2, या फिर अपन ने जो स्मॉल लिया तो स्मॉल ले लेंगे, इनका रेशियो में दे रखा है 2:3 तथा यानी कि एंड हाइट का रेशियो दे रखा है, यानी कि h अनुपात h वो दे रखा है 5 अनुपात यानी 5:4। इतनी बात आपको गिवन में लिखनी है, थोड़ा अच्छा सा स्टेटमेंट बनाना है जैसा मैंने आपको यहाँ पर लिखा है, समझ पा रहे हो। इसी लाइन में ये दो लाइनें एक इसके नीचे लिख देना, उसके बाद फॉर्मूला लगाना। और अब देखो बहुत आसान है, 2 से 2 कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, है ना, या फिर वैल्यू रख के काट दो वो भी कोई बात नहीं। 2 पाई आर की जगह क्या रखें, कैपिटल आर कितना है 2, ठीक है 2, कैपिटल एच कितना है 5 अपॉन नीचे 2 पाई, स्मॉल are कितना है 3, देखो ये कैपिटल आर है स्मॉल are, और स्मॉल एच कितना है 4। अब 2 पाई से 2 पाई कट जाएगा, 2 2 ज़ा 4 कट जाएगा, ठीक है। यानी कि जो वैल्यू निकल के आई वो आई 5 तो ऊपर है 6 नीचे है, 5/6। इसका मतलब अगर मैं इसको रेशियो की फॉर्म में लिखूं, अभी क्या है ये covered surface area of first cylinder upon covered surface area of second cylinder, यानी कि पहले बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर अपॉन दूसरे का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, यही हमारा आंसर है। या फिर मैं बिल्कुल डिटो इसकी क्वेश्चन की लैंग्वेज में लिखूं, या पहले बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि covered surface area of first cylinder अब अनुपात ratio covered surface area of second cylinder, यानी कि दूसरे बेलन का वक्र क्षेत्र बराबर 5:6। तो आंसर ये भी है और आंसर ये भी, क्योंकि अपॉन का मतलब भी रेशियो लिखना होता है, इसी को आप इस लाइन में भी फॉर्मेशन लिख दो तो ये भी फॉर्मेशन आपका सही है। ये तो आधा आंसर हो गया। और उसके बाद में पूछा Volume का भी रेशियो बताओ, आयतन का भी अनुपात बताओ। अब आओ इधर, इसके बाद में इसके नीचे उतारना है आपको कि रेशियो फिर बताना है अपन को Volume का। तो Volume ऑफ फर्स्ट Cyllender, पहले बेलन का आयतन बटे दूसरे बेलन का आयतन, ठीक है, अपॉन, ठीक है, क्योंकि रेशियो का मतलब अपॉन में लिखना होता है। बेलन का आयतन क्या होता है, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, लेकिन आर हमने इसको कैपिटल माना है, कैपिटल एच माना है, छोटे वाले को दूसरे वाले को स्मॉल एच और स्मॉल are. चलो ये कंटिन्यू चलता रहेगा इधर, पाई की जगह पाई रख दो, कट जाएगा, लेकिन फिर भी फॉर्मेलिटी। कैपिटल आर अपना कितना है, कैपिटल आर हमने जो रेशियो की फॉर्म में दे रखा है 2, ठीक है, तो 2 का स्क्वायर इंटू कैपिटल एच कितना है 5 अपॉन नीचे पाई, और आर स्मॉल कितना है 3, तो 3 का स्क्वायर इंटू स्मॉल एच कितना है, सॉरी स्मॉल एच कितना है 4, ठीक है, तो पाई से पाई, और 3 का स्क्वायर का मतलब है 2 का स्क्वायर का मतलब 4 होता है, तो एक बार खोल दो भले काट दो, ठीक है, चलो खोल देता हूँ, 4 इंटू 5 और नीचे है 9 इंटू 4, इधर कंटिन्यू चल रहा है ये, 4 से 4 कट गया तो 5/9, या फिर सेम टू सेम ऐसा लिख देना कि covered surface area of first cylinder ratio covered sir, अच्छा इसकी जगह आएगा यहाँ आ जाएगा volume, okay, volume of first cylinder Ratio volume of second cylinder है ना, बराबर 5:9, ऐसी लाइन में लिख सकते हो। पहले बेलन का आयतन अनुपात दूसरे बेलन का आयतन बराबर 5:9। तो अनुपात का मतलब इसका क्या नाम, इसका आयतन का अनुपात यानी कि Volume का रेशियो होता है 5:9 और कवर्ड सरफेस यानी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का रेशियो है 5:6। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, question number 4 complete. Question number 5 सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुश्किल नहीं है, समझना इजी, समझना बस, समझने का फेयर है इसमें। इसने कहा कि the total surface area of solid cylinder is 462 centimetre square. एक ठोस बेलन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल इतना है। Its covered surface area is 1/3, यानी कि इसका जो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल है उसको 1/3 है इसके Total surface area के, 1/3 का मतलब 1/3। तो आपको Volume फाइंड करना है। तो पहले मेरी बात ये समझो कि हमें फाइंड करना है Volume. Volume का मतलब आयतन, और आयतन का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर और एच। इसका मतलब पाई तो चलो 22.7 22/7 रख लेंगे, हमें जरूरत पड़ेगी आर की और हमें जरूरत पड़ेगी एच की। ये दो चीजें अगर होती तो डायरेक्ट आंसर लिख देते। इन दो चीजों को निकालना सिखाता हूं इस क्वेश्चन की डिमांड से। देखो हमारे पास है क्या, हमारे पास है total surface area of solid cylinder, ठीक है, यानी कि total surface area of solid cylinder, ठोस बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, और वो दे रखा है 462 सेंटीमीटर स्क्वायर, 462 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला 2 पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच, इसका मतलब यही 462 है। ये परफेक्ट समझ में आ गई बात, क्योंकि ये इसका फॉर्मूला होता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इसको दे दो आप इक्वेशन फर्स्ट, जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा का वैसा करना है। ये बात समझ में आ गई। उसके बाद उसने क्या किया, अपन को दिया हुआ क्या है, गिवन, हमें दिया क्या है, हमें ये दे रखा है कि जो इसका कवर्ड Surface area है वो 1/3 है Total surface area के, यानी जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है उसको वो 1/3 है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के। ये अपन को एज it is यहाँ पर लिखना है, यानी कि कवर्ड Surface area जो है, समझ पा रहे हो, और covered surface area of a cylinder, यानी कि बेलन का, बहुत आसान तरीका है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर 1/3 ऑफ Total surface area, समझ पा रहे हो, यानी कि 1/3 कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के, पृष्ठीय क्षेत्रफल के। मेरी बात समझ में आ गई, ये उसके 1/3 है। चलो, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कवर्ड Surface area होता है 2 पाई आर एच, मानते हो ना बात को, ठीक बात है, equals to 1/3 1/3 multiply of का मतलब मल्टीप्लाई, Total surface area वो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब क्या होता है, कितना दे रखा है 462, भाई कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल 462 गिवन है अपन को, ठीक है। फ्रॉम इक्वेशन 1 भी लिख सकते हो, फ्रॉम इक्वेशन 1। एक तरीका और है, मैं इसको थोड़ा और ऑथेंटिक तरीके से कराना चाहूँ तो कवर्ड Surface area का फॉर्मूला होता है 2 पाई are bracket में आर प्लस एच। अब बहुत शानदार तरीका हो जाएगा, कैसे कि इधर तो चलो 2 पाई आर एच रह जाएगा, 1/3 इंटू इस पूरे की वैल्यू है 462, ये भी ऑथेंटिक तरीका है। यहाँ 462 लिख दिया और यहाँ लिख दिया अपने फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, समीकरण एक से, भाई अपने समीकरण एक से तो लिए ये वैल्यू, एक ज़बरदस्त तरीका हो जाएगा। इसको आप काट दो, 3 एकम 3, 3 1 ज़ा 3, 3 5 ज़ा 15 और 3 4 ज़ा 12, 3 चौक 12, तो 2 पाई आर एच बराबर 154। ठीक है, अब मैं आपको इसको आप एक काम करो, दे दो इक्वेशन 2। अब मैं आपको बहुत ज़बरदस्त तरीका बताता हूँ, वो है बिल्कुल दिमाग वाला तरीका, वरना यहाँ अगर इसको सोल्व करते जाओगे तो फंस जाओगे। मैं जैसा करवा रहा हूँ इस चैप्टर को वैसा ही करना है, अगर टाइम बचाना है और पूरी सिस्टमेटिक ढंग से अगर समझना है चैप्टर को, सिस्टमेटिक ढंग समझने के लिए मेरी बात को मानना पड़ेगा। अब मेरी बात सुनो, यहाँ पर 2 पाई आर एच 154 है, यहाँ पर 2 पाई are bracket में आर प्लस एक्स 462 है, 462 है, यहाँ पर 154 है। हमें चाहिए आर और एच, कुल मिला के हमें क्या चाहिए, आर और एच, और कुछ नहीं चाहिए क्यों आर एच आते ही अपन पाई आर स्क्वायर एच लगा देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। अब आर और एच के लिए क्या करें, ये तो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता रहा हूँ कि कोई भी जब दो इक्वेशन बनती हैं उनको आप चाहो तो प्लस करवा सकते हो जैसी हमें ज़रूरत है उस हिसाब से, चाहे तो माइनस करवा सकते हैं, चाहे तो मल्टीप्लाई करवा सकते हैं और चाहे तो डिवाइड करवा सकते हैं, भाग दे सकते हैं। अब ये दिमाग यूज़ करना है कि अभी हमें क्या करवाना है। जैसे मैं बात करूं कि अभी हमें डिवाइड कराएंगे अपन, क्यों कराएंगे कि डिवाइड से 2 से 2 कट जाएगा, काटना है, पाई से पाई काटना है, आर से और आर कट जाएगा, पीछे आर एच यहाँ बचेगा, यानी कि हमें आर और एच बचाना है, बाकी सबको काटना है और वही हमें चाहिए वो यहाँ मिल जाएगा। तो हम यहाँ क्या करेंगे कि समीकरण 1 व समीकरण 2 को भाग करने पर, 2 में भाग करने पर, यानी कि इक्वेशन जो फर्स्ट है और जो इक्वेशन सेकंड है उसको अपन डिवाइड करेंगे। दोनों को जैसे ही हमने डिवाइड किया, मेरी बात को समझना, जैसे ही डिवाइड किया तो क्या निकल के आया वो समझना पूरी बात प्रोसेस। यहाँ तो है 2 पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच बराबर 462, अपॉन का मतलब लेफ्ट वाले लेफ्ट के साथ डिवाइड होगा, यहाँ पर 2 पाई आर एच, ये समझ लो आप तो मोटा मोटी, और वैल्यू वैल्यू के नीचे आ जाएगी 462 है, यहाँ पर आ जाएगा 154, 154, यहाँ 462। समझ में आ गया? वैल्यू के नीचे वैल्यू, फॉर्मूले के नीचे फॉर्मूला, ये मान लो 2 से 2 कट गया क्योंकि मल्टीप्लाई में है वो, ठीक है, और यहाँ पाई से पाई कट गया, मल्टीप्लाई में है, और इस आर से ये आर कट गया क्योंकि वो दोनों आपस में मल्टीप्लाई में है, ऊपर बच गया आर प्लस एच, नीचे ये सिर्फ अकेला एच बच गया। इधर देखो ये कट रहे हैं क्या, इसको भी आप काट सकते हो अगर ये कट रहे हो तो। ये एग्जैक्ट इससे 3 बार कट रहा है, आप काट लेना, अपनी 2 की टेबल से काट के सिंपल कर लेना। वैसे ही है 3:1, यानी फिक्स फिक्स 3 बार कट रहा है, नीचे एक की जरूरत है नहीं, 3 बार कट रहा है। अब अपन क्रॉस मल्टीप्लाई करवा देते हैं इसको, इसको इससे, इसको इससे, तो यहाँ तो आ गया आर प्लस एच, क्योंकि 1 से किया तो इसको इससे किया तो यहाँ आ गया 3h, ठीक है। एच एच एक तरफ कर लो, आर इधर रहने दो, 3h, उस एच को उधर भेज दो तो एच चला गया माइनस में, यानी कि आर की वैल्यू आ गई 2h। समझ पा रहे हो आर की वैल्यू कितनी आ गई, 2h, यानी रेडियस हो गया 2 इंटू हाइट। बहुत काम की बात है। अब मेरी बात सुनना, हमें कुल मिला के आर और एच चाहिए। अब अपन ने इस वैल्यू को समीकरण 2 में रख लो, 1 में तो क्या थोड़ी लेंदी पड़ेगी, रख तो उसमें भी सकते हो, बात एक ही है, लेकिन ये जो वैल्यू आई है, यानी कि the value बहुत आसान है, the value of r put in equation 2, यानी कि आर का मान समीकरण 2 में रखने पर, और जैसे ही 2 में रखा, 2 क्या कहता है, वो कहता है 2 पाई आर एच बराबर 154, एक बार उसको लिखो, फिर 2 पाई की जगह 22/7, आर की जगह 2h, are की जगह क्या रखना है 2h into H और है h equals to 154। समझ में आ गई। अब देखना ये इसको सब उधर भेज दो, 2h into H, ये हो गया 2h square, perfect. इधर 154 है, इन सबको इधर भेजेंगे रेसिप्रोकल हो जाएगा, 7 ऊपर चला जाएगा और 2 और 22 आ जाएगा नीचे। और आपको पता है 22 की टेबल से परफेक्ट तरीके से 7 बार कटता है। और समझना मेरी बात, एच स्क्वायर बराबर, अब यहाँ पर एक काम करें अपन, अभी मत काटो, चलो समझ लेना, 154 अभी है, 7 भी हैं, 2 इंटू 22 भी हैं, और ये जो 2 एच स्क्वायर से मल्टीप्लाई में है ये भी ऊपर है, इधर जाएगा तो ये चला जाएगा नीचे। समझ में आ गई। अब देखो इससे ये कट गया फिक्स फिक्स 7 बार, तो अब क्या बचा, एच स्क्वायर बराबर ऊपर तो बच गया 7 इंटू 7, ये 7 और ये 7, नीचे बच गया 2 इंटू 2, ठीक है। और आपको पता है स्क्वायर हमेशा जाता है रूट के अंदर, तो 7 इंटू 7 ऊपर और 2 इंटू 2 नीचे। बहुत ज़्यादा आसान है, 2 2 के जोड़े बन गए, तो यहाँ पर 7 बार आ गया और यहाँ पर 2 बार आ गया। एच की वैल्यू आ गई 7/2, 7/2। बहुत परफेक्ट चीज़, हमें एच की वैल्यू तो चाहिए थी, इसको अपन चाहे तो इक्वेशन दे सकते हैं 3। अब मेरी बात सुनना, इस एच की वैल्यू को यहाँ रख दो, समझ पा रहे हो, इसको दे दो, चलो 3 3 दे दो, इसको 4 दे दो। थोड़ी इक्वेशन देने से क्या है कि शानदार तरीका होता है। अब हम क्या करेंगे, इस एच की वैल्यू को इक्वेशन 3 में रख देंगे। यहाँ लिख देंगे अपन the value of h, put in equation 3, h का मान समीकरण 3 में रखने पर, और जैसे ही 3 में रखा तो 3 कहता है r बराबर 2h, हमने कहा ठीक है, तो r equals to 2 into h की जगह क्या रख दिया अपन ने 7/2, 7/2। यहाँ लिखना पड़ेगा, कहाँ से लिखा, फ्रॉम इक्वेशन 4, समीकरण 4 से, समझ पा रहे हो। इसके बाद इससे कट जाएगा तो r की वैल्यू आ गई 7 सेंटीमीटर, r तो आ गया 7 सेंटीमीटर और h आ गया 7/2, 7/2 सेंटीमीटर। उसको 3.5 मत करना क्योंकि फिर वो सोल्यूशन मुश्किल पड़ जाता है। इसके बाद देखो अब हमें निकालना है इसका Volume, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर यहाँ ले लेता हूँ स्पेस, ठीक है। हमें क्या निकालना है अब इसका Volume, तो बड़ा सिंपल हो गया, हमें Volume का फॉर्मूला लगा देना है। Volume ऑफ ए Cyllender यानी कि बेलन का आयतन, वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, पाई की जगह 22/7, आर की जगह 7 इंटू 7 और एच की जगह 7/2, है ना, बहुत ईजी। तो देखो 7 से 7 कट जाएगा, 2 के टेबल से 11 बार, 7 7 जा 49, 49 को आप 11 से मल्टीप्लाई कर लो तो 11 9 99, 11 9 जा 99 और 11 4 जा 44, 44 और 9 कितने हो गए आपके, 9 और 4 13 यानी 53, तो 5 3 और ये 9, 539 सेंटीमीटर Cube. ध्यान रखना घन सेंटीमीटर, हिंदी वाले बच्चे घन सेंटीमीटर, क्योंकि ये Volume है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इजी सा क्वेश्चन, लेकिन समझने का थोड़ा फेयर है, वो मैंने बहुत इजी सोल्यूशन करवा दिया है। इक्वेशन बना के एग्जाम के अंदर करके आना, ये पक्का 6 नंबर के आने लायक क्वेश्चन है, ठीक है। ये था वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर 5।